घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे शहद और लौंग एक साथ खाने के फायदों के बारे में। दोस्तों, आयुर्वेद में शहद और लौंग का बहुत बड़ा महत्व है। दोनों ही चीजें सेहत के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद हैं, लेकिन जब हम शहद के साथ लौंग को मिलाकर या पीसकर खाते हैं तो इसके हेल्थ बेनिफिट और भी ज्यादा बढ़ जाते हैं। इन दोनों में मौजूद न्यूट्रिएंट्स कई तरह की बीमारियों से हमें बचाने में मदद करते हैं। दोस्तों, आइए जानते हैं विस्तार से शहद और लौंग को एक साथ खाने के फायदों के बारे में। पहला फायदा, जो लोग मोटापे से परेशान हैं और किसी भी हालत में अपने वजन को कम करना चाहते हैं तो ये नुस्खा उनके लिए बहुत उत्तम है। इस नुस्खे से मेटाबॉलिक रेट बढ़ता है और वजन तेजी से कम होने लगता है। स्किन की चमक आपको बढ़ानी है तो ये नुस्खा उन लोगों के लिए भी बहुत फायदेमंद है। शहद और लौंग दोनों में एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है और ये स्किन को सॉफ्ट और चमकदार बनाने में बहुत ज़्यादा मददगार है। इन्फेक्शन से बचाने के लिए भी ये नुस्खा बहुत ही कारगर है। इससे बॉडी की इम्यूनिटी बढ़ती है और सर्दी, खांसी, जुकाम जैसे इन्फेक्शन से बचाती है। इसलिए इसका सेवन सर्दियों में बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। यदि आपके शरीर में किसी भी वजह से घाव हो गया है, चोट का घाव हो गया है और वह आसानी से ठीक नहीं हो रहा है तो उसके लिए भी ये नुस्खा बहुत उत्तम है। दोस्तों, इस नुस्खे में एंटी फंगल प्रॉपर्टीज होती है और ये घाव को जल्दी भरने में काफ़ी मददगार है। कैंसर से बचाओ, इसमें एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो कैंसर से बचाने में हमारी मदद करते हैं। दिल की प्रॉब्लम से बचाओ, शहद और लौंग दोनों में फ्लेवोनॉइड्स होते हैं जो हार्ट की बीमारियों से बचाने में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। एनर्जी को बढ़ाने के लिए, एनर्जी को मेंटेन करने के लिए ये नुस्खा बहुत अच्छा है। दोस्तों, इन दोनों को मिलाकर यदि आप खाते हैं तो ये आपके शरीर के एनर्जी लेवल को बढ़ाता है। इसमें कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं जो एनर्जेटिक रखने में हमारी मदद करते हैं। डाइजेशन को ठीक रखने में भी ये उत्तम नुस्खा है।
दोस्तों, इसे खाने से मुंह में सलाइवा बहुत ज़्यादा बनता है, जो डाइजेशन को ठीक रखने में हमारी मदद करता है। दांत दर्द या जोड़ों के दर्द के लिए भी ये नुस्खा बहुत उत्तम है। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होती हैं, जो जोड़ों के दर्द और दांतों के दर्द से छुटकारा दिलाती है। जोड़ों के दर्द और दांतों के दर्द में ये बहुत ही इफेक्टिव नुस्खा है। यदि आपको किडनी की प्रॉब्लम है तो उससे भी बचाने के लिए नुस्खा बहुत उत्तम है। दोस्तों, इससे बॉडी के टॉक्सिन्स दूर हो जाते हैं और किडनी लीवर की सारी बीमारियां दूर हो जाती हैं और किडनी लीवर की बीमारियों से बचाने के लिए ये नुस्खा बहुत ही उत्तम है। दोस्तों, अब बताते हैं आपको इसे इस्तेमाल करने का तरीका। बहुत आसान है इस नुस्खे को बनाना और इसको इस्तेमाल करना भी बहुत आसान है। दोस्तों, इसके लिए आप एक का, कांच की कटोरी ले लीजिए इस तरह से, और उसमें आप सिर्फ चार लौंग डालिए और उसमें एक चम्मच आप डाल दीजिए शहद। शहद आपके पास जो भी हो, किसी भी कंपनी का हो, उसे आप यूज कर सकते हैं, लेकिन शहद यदि शुद्ध होगा तो वो ज़्यादा फायदेमंद होगा। दोस्तों, हम अपने घर में ये डाबर का डाबर का हनी इस्तेमाल करते हैं और आज भी इस नुस्खे को बनाने के लिए हम आपको डाबर का हनी ही इसमें डालकर आपको दिखाते हैं। ये हमने चार लौंग ली हैं और इन चार लौंग में आप एक चम्मच शहद डालकर रात भर के लिए आप इसको ऐसे मिक्स करके रख दीजिए और एक प्लेट से इसको ढक दीजिए। रात भर इसको इसमें पड़ा रहने दीजिए और जब आप सुबह उठें तो फ्रेश होने के बाद, ब्रश करने के बाद आप अच्छे से चारों लौंग को अच्छे से चबा चबा कर खाएं और साथ में ये शहद भी ऊपर से खा लें। सिर्फ आपने इतना ही करना है। ये नुस्खा इस्तेमाल करने से आपको ये ढेर सारे फायदे मिलेंगे जो अभी हमने आपको बताए हैं। दोस्तों, यदि हम इसके साइड इफेक्ट की बात करें तो इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। ये बहुत ही उत्तम, बहुत ही शानदार नुस्खा है और बहुत सारी बीमारियों से बचाव करने के लिए ये बहुत उत्तम है। स्पर्म काउंट बढ़ाने के लिए भी ये बहुत अधिक और बहुत ही शानदार, बहुत ही उत्तम नुस्खा है। इसका प्रयोग जरूर करें, आपकी ज़िंदगी में चमत्कारिक बदलाव आएंगे। और ये सर्दियों का मौसम चल रहा है, इस मौसम में इस नुस्खे का इस्तेमाल करना बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है, क्योंकि लौंग की तासीर थोड़ी गर्म होती है, इसलिए इस नुस्खे को इस्तेमाल करने के लिए सर्दियां सबसे बेहतर हैं। गर्मियों में इसको इस्तेमाल करने का इस्तेमाल करने की सलाह हम किसी को नहीं देते, क्योंकि इसकी तासीर थोड़ी गर्म होती है। इसलिए सर्दियों का मौसम बहुत ही बेहतर है इस नुस्खे को इस्तेमाल करने के लिए, और इस नुस्खे को इस्तेमाल करें ताकि आप ढेर सारी समस्याओं से अपने आप को बचा सकें। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, आप बेफिक्र होकर इसका इस्तेमाल करें। दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। हमारी ये वीडियो और बताए गए नुस्खे और दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें। हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।